दुनिया भर की बड़ी अर्थव्यवस्थाओं से मंदी में फंसने के संकेत मिलने लगे हैं। दुनिया भर में महंगाई सबसे बड़ी चुनौती बनी हुई है और केंद्रीय बैंक ब्याज दरें बढ़ाकर इसे काबू करने में लगे हुए हैं। कर्ज महंगे होंगे, जिससे मांग पर असर पड़ेगा और कमजोर मांग मंदी की आशंका को और मजबूत कर देगा। टूटी मांग के चलते ही कम उत्पादन के बावजूद कच्चे तेल के भाव में तेजी नहीं दिख रही है। इसके इतर अगर आप देखें तो दुनिया भर में सर्विस सेक्टर बहुत खराब दौर से गुजर रहा है। आईटी कंपनियों को देख लीजिए, छंटनी, वेतन कटौती जैसी खबरें अमेरिका से लेकर भारत तक हर जगह दिख रही हैं। इसके अलावा चीन चलिए तो दुनिया की फैक्ट्री कहे जाने वाले चीन में आर्थिक सुस्ती गहराती दिख रही है और अर्थव्यवस्था को सहारा देने के लिए चीन लगातार जो नीतिगत दरें हैं उनको घटा रहा है। दुनिया से बिल्कुल उलट चल रहा है। जब दुनिया में कर्ज महंगा हो रहा है तब चीन सहारा देने के लिए इकोनॉमी को ब्याज दरों में कटौती कर रहा है। गैस की बढ़ी हुई कीमतों से यूरोप परेशान है, यूरोप भी महंगाई के जाल में फंस गया है और वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं से आ रही है तमाम संकेत, चाहे वो चीन से मिल रहे हो, चाहे वो यूरोप से मिल रहे हो, चाहे वो अमेरिका से मिल रहे हो, ये सब कुछ ये बता रहे हैं कि मंदी की आशंका लगातार बढ़ती जा रही है। सर, इन तमाम संकेतों की रोशनी में अब आपको लगता है कि मंदी जो बातें चल रही थी आ सकती है, नहीं आ सकती है, अब आ गई है, दिख रही है?
यूरोप के संदर्भ में तो ये संभावनाएं पचास फीसदी से ऊपर निकल चुकी हैं। जर्मनी के मामले में माना जा रहा है कि साठ से सत्तर फीसदी, फ्रांस भी साठ से सत्तर फीसदी के आसपास है। अमेरिकी अर्थव्यवस्था में आ, में एक छोटी मंदी, वो मंदी कितनी गहरी होगी अलग बात है, लेकिन एक छोटी मंदी की संभावना दिखाई दे रही। हम दुनिया के शेयर बाजार भी इस तरफ इशारा कर रहे हैं। चीन इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि चीन को अगर हम बाजार के मुहावरे का इस्तेमाल करें तो चीन को दुनिया में डिमांड का बेलवेदर माना जाता है। मांग आएगी कि नहीं आएगी, बढ़ेगी कि घटेगी, इसमें चीन की तरफ देखा जाता है। चीन ने पिछले दिनों में लगातार अपनी अर्थव्यवस्था को मंदी में जाने से बचाने के लिए दो तीन अलग अलग तरीके के प्रयास किए। पहला पैकेज आया जब राज्य सरकारों से कहा गया कि वो बाजारों से ज़्यादा पैसा कर्ज उठाएं, बॉन्ड में और इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करें ताकि डिमांड बढ़े। बहुत बड़ा असर नहीं दिखाई दिया फिलहाल बाजार में, लंबे समय में उसका मांग का पर असर दिखाई देगा। दूसरे दूसरी बात बार चीन ने रियल एस्टेट सेक्टर को एक पैकेज दिया और एक दूसरा पैकेज और अभी दिया रियल एस्टेट सेक्टर को उबारने के लिए, क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर चाइना की ग्रोथ का और डिमांड का इंजन है। और इसके अलावा चीन ने ब्याज दरों में कटौती की, जबकि अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में ब्याज दरें बढ़ रही हैं क्योंकि महंगाई आ रही। अब चीन एक बहुत थिन एज पर या एक बहुत तनी हुई रस्सी पर चीन की अर्थव्यवस्था एक तरह से से कदम ताल कर रही है। अगर चीन में एक सीमा से अधिक ब्याज दरों में कटौती की जाती तो महंगाई लौटने का खतरा है। चीन में हमने कंज्यूमर इन्फ्लेशन में बढ़ोतरी देखी, जिसको हम लोगों ने एक बार money central में में, में चर्चा भी की थी। पर प्रोड्यूसर साइड से, उत्पादक साइड से भी महंगाई में हमें कमी दिखाई दे रही है और महंगाई उस स्तर पर नहीं है। चीन अगर मनी सप्लाई एक सीमा से अधिक बढ़ाता है तो वहाँ महंगाई आने का खतरा है, क्योंकि चीन को कमोडिटीज की इन्फ्लेशन इन्फ्लेशन वैसे भी इंपोर्ट करनी पड़ रही, कच्चे तेल की महंगाई उन्हें असर कर रही, नेचुरल गैस की महंगाई असर कर रही, युआन टूटा है डॉलर की तुलना में, तो उसका असर तो चीन की अर्थव्यवस्था पर दिख रहा है, पर चीन की सरकार उस महंगाई के असर को को अभी एब्जॉर्ब कर रही है, कुशन दे रही है। एक और जो चिंताजनक बात चीन की अर्थव्यवस्था से निकल कर आती है कि चीन में ब्याज दरें कम होने के बाद भी क्रेडिट की डिमांड नहीं बढ़ रही है।
लगातार जो people bank of China PBOC है उसने कटौती की पाँच बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी पी प्राइम लेंडिंग रेट में की थी। मंथली लेवल पे भी ले भी कोशिश की जा रही है, पर चीन की अर्थव्यवस्था में क्रेडिट की डिमांड नहीं दिख रही। और ये सर के साइकिल घूमकर हमें चीन की अर्थव्यवस्था का साइकिल हमें सऊदी अरब के बयान से जोड़ जोड़ता है, जो जिन्होंने ये कहा है कि दुनिया में एक किस्म का पैनिक है ऑयल मार्केट में, शिजोफ्रेनिया है, तेल बाजारों में पैनिक है और इसलिए उस पैनिक को दूर करने के लिए के लिए तेल के उत्पादन में कटौती करनी पड़ेगी ताकि तेल बाजारों में कीमतों में स्थिरता आ सके। ये दोनों के बीच का रिश्ता है। तो मंदी की संभावना यूरोप में सबसे ज़्यादा है, अमेरिका में उसके दूसरे स्तर पर है। चीन में मंदी तो नहीं होगी, पर चीन में अगर आप आर्थिक विकास दर में आधे फीसदी की भी गिरावट आती है तो उसका असर हमें कमोडिटी कमोडिटी बाजार में पूरी दुनिया पर दिखाई देगा।
पूरे देश में, पूरी दुनिया में पड़ता दिखे। सर, अब महंगाई को जैसे रोकने के लिए महंगा कर्ज कर दीजिए, ये एक वैक्सीन मानी जाती है। ऐसी ग्रोथ को सहारा दी जाए उसके लिए ये वैक्सीन कही जाती है, कर्ज सस्ता कर दीजिए। तो आपको क्या लगता है दुनिया भर के केंद्रीय बैंक, चाहे वो फेडरल रिजर्व हो, चाहे वो भारतीय रिजर्व बैंक हो या बैंक ऑफ इंग्लैंड हो, ईसीबी हो, आपको क्या लगता है ब्याज दरों में जो बढ़ोतरी की रफ्तार है कुछ थमेगी, कम होगी?
अभी तो नहीं लगता, क्योंकि चीन को अगर अलग कर दे, चीन इसमें आउटलायर है, या चीन बिल्कुल दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में महंगाई और ब्याज दरों में बढ़ोतरी की जो जुगलबंदी दिख रही है उससे अलग सुर में गा रहा है। चीन में ब्याज दरें कम हो रही हैं, महंगाई का रिस्क लिया जा रहा है। लेकिन फेडरल रिजर्व की तरफ से जो कमेंट आते हैं, जो टिप्पणियां आती हैं, वो शेयर बाजार को डराने और निराशा देने वाली, इसलिए कल हमने डाउ जोन्स में गिरावट भी देखी। फेडरल रिजर्व का मानना है कि, कि इन्फ्लेशन अभी आने वाले समय में और बढ़ेगी और ब्याज दरों में, में बढ़ोतरी जारी रहेगी। यूरोप में तो रिकॉर्ड इन्फ्लेशन है, हमने ब्रिटेन बैंक ऑफ इंग्लैंड की ब्याज दरों में बढ़ोतरी देखी है, यूरोप की अर्थव्यवस्थाओं में बढ़ोतरी देखी है। अब ये एक, एक किस्म का डिफिकल्ट चॉइस है दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं के लिए, एक डिफिकल्ट ट्रेड ऑफ है जिसके बीच में खड़ी है। पर अगर केंद्रीय बैंकों के नजरिए से शुभम देखें तो वो इस बात पर पूरी तरह तरह मुतमईन है और आश्वस्त है कि पहले महंगाई रोकी जाएगी, मंदी बाद में देखी जाए देखी जाएगी।
बाद में
डिमांड पहले डिमांड खत्म करना जरूरी है, क्योंकि यूरोप और अमेरिका की अर्थव्यवस्थाओं का महंगाई को लेकर उनके तजुर्बे बहुत खराब हैं। तो इसलिए हमें लग इसीलिए बाजारों के लग रहा है कि कुछ भी हो लेकिन ब्याज दरों में एक बढ़ोतरी होती रहेगी और इसका असर हमें कमोडिटी की प्राइसेस में बाकी जगह दिखाई दे रहा है कि शॉर्ट टर्म में छः महीने तक के लिए या एक साल के लिए अलग अलग अर्थव्यवस्थाओं की क्षमता के हिसाब से मंदी की गहराई के आकलन हमारे सामने आने लगे हैं। यूरोप उसमें सबसे आगे।
चलिए अब अपनी बात करते हैं, अपना हाल देखते हैं। सर, इस पूरी स्थिति में भारत कहाँ खड़ा है, उसकी क्या स्थिति है?
भारत में दो तरीके के ऑप्शन एक साथ वे हो रहे हैं। हमने रिजर्व बैंक के गवर्नर की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की रिपोर्ट पर कल चर्चा की, उसमें उसमें कई सारे महत्वपूर्ण संकेत हमें मिले। रिजर्व बैंक के गवर्नर ने अलग अलग जगह अपने बयानों में भी और चर्चाओं में बात कही है। अब अगर आप मंदी को कमोडिटी के एंगल से शुभम देखें और कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट की संभावना देखें जो अभी अभी बनी हुई है, दबाव बना हुआ है, अगर सऊदी अरब कीमतें बढ़ाता है तो फिर ये भी पॉजिटिव साइन खत्म हो जाएगा, क्योंकि कीमतें सौ डॉलर से हो जाएंगी, अट्ठानवे निन्यानवे के आसपास अभी भी हैं। लेकिन भारत के लिए अगर आप देखें कि अगर कच्चे तेल की कीमतें सौ डॉलर से नीचे रहती हैं और भारत में 105 106 डॉलर के आसपास के कैलकुलेशन है, तो भारत के लिए एक बड़ा बड़ी राहत की बात है, कुशन है। लेकिन दूसरी तरफ हमें फूड प्राइसेस में बढ़ोतरी दिखाई दे रही है। गेहूं पर आवाज़ हम चर्चा करेंगे तो हम देखेंगे कि गेहूं की कीमतें भारतीय बाजार में कहां पहुंच गई हैं। फूड जितनी कमी हमें कमोडिटी की प्राइस की इन्फ्लेशन में दिखाई दे रही है, वो फूड प्राइस की इन्फ्लेशन से बराबर हो जाने की संभावना है। रुपए में कमजोरी हम आज फिर चर्चा करेंगे कि कई सारे पॉजिटिव फैक्टर्स के बाद भी रुपए में हमें गिराव, गिरावट दिखाई दे रही है। तो भारत की अर्थव्यवस्था अन्य अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में स्टगफ्लेशन में नहीं है। यूरोप तो स्टगफ्लेशन में है, अमेरिका तो स्टगफ्लेशन के करीब पहुंच चुका है, खिसक चुका है। भारतीय अर्थव्यवस्था पैरेलल खड़ी हुई है, लेकिन यहाँ दबाव यह है कि अगर मंदी में कमोडिटी सस्ती होती हैं और भारत में गेहूं चावल महंगे होते हैं या भारत में रुपए की कमजोरी आती है, तो भारत के लिए इस पूरी अर्थव्यवस्था का कोई कोई इस पूरे पूरे घटनाक्रम का कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव असर नहीं दिखाई देगा। सिर्फ एक चीज़ हमें दिखाई दे सकती है कि शायद इन्फ्लेशन की दर में आने वाले समय में उत्तरोत्तर थोड़ी बहुत कमी दिखाई पड़े, पर रिजर्व बैंक के मान रहा है कि वो ब्याज दरों में कमी को फिलहाल, ब्याज दरों में बढ़ोतरी को फिलहाल नहीं रोकेगा। आकलन इस बात के भी हैं, दो आकलन है। रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक रिकमेंड कर रही है कि टर्मिनल रेपो रेट यानी मार्च तक की रेपो रेट छः से साढ़े छः फीसदी के आसपास रहेगी। कुछ एजेंसियां मान रही, क्रिसिल जैसी एजेंसियां, कि अब शायद इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ब्याज दरों में बढ़ोतरी छः फीसदी पर ही रोक दी रोक दी जाएगी।
टिक जाएगी।
लेकिन भारत एक तरफ मंदी और दूसरी तरफ महंगाई, इसके बीच अभी जद्दोजहद में है।
छः पे रुके, सवा छः पे रुके, अभी साढ़े पाँच के आसपास है, फाइव पॉइंट फोर जीरो, यानी कि अभी तो कर्ज महंगा होगा ही होगा।